हम बात करने वाले हैं धातु और अधातु में महत्वपूर्ण अंतर की। आपकी परीक्षा के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न यहाँ पर हम देखने वाले हैं, धातु और अधातु में अंतर। अगर ये प्रश्न बनता है तो इसे आप किस तरह से लिख सकते हैं और इसमें कौन कौन सी चीज़ें महत्वपूर्ण गुण हैं और किसके आधार पर इनमें जो अंतर है किया गया है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। हम यहाँ पर देख लेते हैं धातु और अधातु में अंतर, आप देख पाएंगे। इसके अलावा हम यहाँ पर देखेंगे मुख्य बिंदु हो जाएगा, एक तरफ हम लिखेंगे पहले धातु और एक तरफ लिखेंगे अधातु। यहाँ पर हम धातुओं के गुण लिखेंगे और यहाँ पर अधातुओं के। और ये तरीका जो होता है सबसे अच्छा माना जाता है जब भी आप किसी परीक्षा में बैठते हैं, स्पेशली जब आप यूपी बोर्ड की परीक्षा दे रहे होते हैं, उस समय किस तरह से लिखना चाहिए उस उत्तर को ताकि नंबर जो है आपको पूरा मिले। जैसे आपकी परीक्षा में ये प्रश्न 3 नंबर का पूछा जाए तो वहाँ पर आपको 3 नंबर पूरे के पूरे किस तरह से मिलेंगे, ये चीज़ आप हमेशा ध्यान रखिएगा। इस बात का अगर आप ध्यान रखते हैं तो बहुत अच्छे नंबर आपको मिल सकते हैं बोर्ड परीक्षा में। जैसे यहाँ पर धातु और अधातु में अंतर लिखना है, तब आप क्या करेंगे, आप डालेंगे प्रश्नोत्तर नंबर और जो भी प्रश्नोत्तर नंबर हो वो डालें। उसके बाद धातु और अधातु में अंतर ये हेडिंग डालें। उसके बाद एक तरफ धातु और एक तरफ अधातु लिखें और उसके बाद पहला अंतर क्या हो जाएगा, यहाँ पर आप चाहें तो मार्क भी कर सकते हैं, नंबर 1, नंबर 2, नंबर 3 और नंबर 4 यहाँ पर आप लिख लेंगे। इसके अलावा हम एक पहला देखेंगे, एक नंबर पर धातुएं तन्य होती हैं। क्या होती हैं? धातुएं तन्य होती हैं। और अधातु की तरफ हम लिखेंगे अधातुएं तन्य नहीं होती हैं। और उसके बाद अधातुओं में यहाँ पर क्या हो जाएगा, धातुओं में विशेष चमक होती है। जब भी ये प्रश्न लिखें, जो भी धातु की तरफ हो उसमें हर, देखिए हर अंतर में मैंने लिखा है धातु, धातुओं में धातु क्या होता है, इससे स्पष्ट होता है कि आप जो चीज़ पढ़ रहे हैं, अगर इस वीडियो को आप एक या दो बार देखेंगे तो वैसे भी सारी चीज़ें आप स्पष्ट कर पाएंगे। आप देख लेते हैं, धातुओं में विशेष चमक होती है, धातुओं में विशेष चमक होती है। अधातुओं में आयोडीन को छोड़कर कोई विशेष चमक नहीं होती है। अधातुओं में आयोडीन को छोड़कर कोई विशेष चमक नहीं होती है। और धातु जो होती है आघात वर्ध होती है। क्या होती है? आघात वर्ध होती हैं धातु। धातु जो है आघात वर्ध होती हैं और अधातु आघात वर्ध नहीं होती हैं। अधातु जो है आघात वर्ध नहीं होती हैं। और धातु में इलेक्ट्रॉन त्यागने की प्रवृत्ति होती है। धातु में इलेक्ट्रॉन त्यागने की प्रवृत्ति होती है, किसमें? धातु में। यह प्रश्न आपसे बहुविकल्पीय प्रारूप में भी OMR sheet जो आपकी मिलेगी उसके लिए भी प्रश्न बन सकता है। इसीलिए आप जो भी बोर्ड परीक्षा से संबंधित कंटेंट को पढ़ें, प्रश्नों को पढ़ें, उत्तर को पढ़ें, तो उसको ध्यान से जरूर पढ़ा करिएगा।
और उसके बाद जो अधातु होता है वो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करते हैं। जो अधातु जो होते हैं ये इलेक्ट्रॉन ग्रहण करते हैं। अधातु इलेक्ट्रॉन ग्रहण करती हैं और जो धातु हैं ये इलेक्ट्रॉन त्यागती हैं। यानी अधातु जो हैं ये क्या करती हैं? इलेक्ट्रॉन ग्रहण करती हैं। और जो धातु होती हैं, धातु में इलेक्ट्रॉन त्यागने की प्रवृत्ति होती है। ध्यान से सुनेंगे, फिर से एक बार देखेंगे। धातुएं तन्य होती हैं, अधातुएं तन्य नहीं होती हैं। धातुओं में विशेष चमक होती है, अधातुओं में आयोडीन को छोड़कर कोई विशेष चमक नहीं होती है। धातु आघात वर्ध होती हैं और अधातु आघात वर्ध नहीं होती हैं। धातु आघात वर्ध होती हैं और अधातु आघात वर्ध नहीं होती हैं। धातु में इलेक्ट्रॉन त्यागने की प्रवृत्ति होती है, अधातु इलेक्ट्रॉन ग्रहण करती हैं। इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये सारे। और हम आगे देख लेते हैं। यहाँ से ये प्रश्न आपकी परीक्षा में देखने के लिए मिल सकता है, इसीलिए स्पेशली मैं ये वीडियो इसी प्रश्नों को लेकर बना रहा हूँ ताकि जब आपके सामने प्रश्न आए तो आपको ये ना लगे कि मैंने इसे पढ़ा है, याद नहीं है, उसमें क्या लिखना है। इसीलिए मैं स्टेप बाय स्टेप एक एक चीज़ को 2 से 3 बार पढ़ रहा हूँ, तब बता रहा हूँ, ताकि आपको ये चीज़ें याद रहें। जब भी आप परीक्षा में बैठें तो वहाँ पर आपको ऐसा ना लगे कि ये चीज़ें आपको इस समय याद नहीं आ रही, तो ऐसा आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। इस वीडियो को आप चाहें तो 1 से 2 बार देख लीजिएगा, सारी चीज़ें याद रहेंगी आपको। धातु के ऑक्साइड क्षारकीय होते हैं और जल में विलय होकर क्षार बनाते हैं। अधातु के ऑक्साइड अम्लीय होते हैं और जल में विलय होकर अम्ल बनाते हैं। धातु अम्लों से क्रिया करके हाइड्रोजन विस्थापित करते हैं और अधातु अम्लों से क्रिया करके हाइड्रोजन विस्थापित नहीं करती हैं। फिर से देखेंगे एक बार, धातु के ऑक्साइड क्षारकीय होते हैं और जल में विलय होकर क्षार बनाते हैं। क्या बनाते हैं? क्षार बनाते हैं। और अधातु के ऑक्साइड जो होते हैं अम्लीय होते हैं और जल में विलय होकर क्या बनाते हैं? अम्ल बनाते हैं, अम्ल बनाते हैं। और धातु अम्लों से क्रिया करके हाइड्रोजन विस्थापित करते हैं और अधातु जो होते हैं अम्लों से क्रिया करके हाइड्रोजन विस्थापित नहीं करते हैं। ये कुछ प्रमुख अंतर थे। वहाँ पर जब आप बोर्ड परीक्षा में बैठे तो इन सभी को आप जरूर लिखिएगा, अगर आपकी परीक्षा में लिखने के लिए आता है तो ध्यान से लिखिएगा। इसी तरह की महत्वपूर्ण वीडियो के लिए आप सब्सक्राइब जरूर करिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करिएगा। बोर्ड परीक्षा से संबंधित आपके मन में कोई डाउट है, कोई कमेंट है तो बेझिझक कमेंट करिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में एक महत्वपूर्ण प्रश्न के साथ, महत्वपूर्ण टॉपिक के साथ।
इस वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और एक काम और करिएगा आप सभी लोग, वीडियो के नीचे लिंक मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन में, यूपी बोर्ड हाई स्कूल से संबंधित बहुत सारे वीडियो मैंने बना रखे हैं, विज्ञान से संबंधित बहुत सारे वीडियो मिलेंगे आपको। इसके अलावा अंग्रेजी से संबंधित बहुत सारे वीडियो मिलेंगे और हिंदी के लगभग पूरे वीडियो आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। इसीलिए आप सब्सक्राइब जरूर करिएगा और डिस्क्रिप्शन चेक करिएगा, वहाँ पर आपको जो वीडियो लगे, आपको जिस विषय में परेशानी हो, जिस टॉपिक में आपको लग रहा हो कि ये कठिन है, उसको ज़रूर पढ़िएगा। अगर वो टॉपिक आपको नहीं मिल रहा है तो कमेंट करिएगा, मैं उसके लिए अलग से एक वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। धन्यवाद।